कांगरेस की हाई लेबल मीटिंग की चर्चा पूरे इंदुस्तान में स्वक्त हो रही है सोनिया गांदी की आवास पर कांगरेस की हाई लेबल मीटिंग प्रशांत किशोर की मौशोगी में क्या फैसला होगा इस पर चर्चा है जी हाँ जनपत पर अचानक हाई लेवल की मीटिंग बुलाई गई है पाटी के बड़े नेता कई मुद्दे पर मंथन करने वाले हैं आने वाले राजिस सभाचुनाब से लेकर 2024 के विधान लोगसभाचुनाब को लेकर भी देखा जाए तो काफी जादा च होने वाले हैं तो आपको बताना चाहें कि इस वक्त कॉंग्रिस की निथा मंतन करेंगे और अर्जिंट मीटिंग सोनिया गांधी ने बुलाई है तो इस बारे में आपको बता दे प्रशांत कि शोर ने भी बताया कि एहम बैठक है इस वर चर्चा होगी तो वहीं सरकार पर कि पार्टी जो है कॉंग्रिस वर्किंग कमीटिंग की मीटिंग जो बलाई गई है पांच घटित तक कॉंग्रिस के दिगजों ने इस पर मन्थन लिया था ये सब जाते हैं रावल गांधी ने कहा था देश क्या है इस पर बात करना होगा राज्यों के लिए अलग-अलग बनानी होगी भाजपा नहीं स्वार्ताओं के लिए चुनाव लड़ना पड़ेगा तो वहीं कॉंग्रिस पार्टी की रूप में महात्मा गांधी नेहरू पतेल के सिध्धानतों का पालन करते हुए इस पर देश में ताकतवर पार्टी फिर से बनानी पड़ेगी तो वही आई मुद्दे पर कॉंग्रिस जो है केदर सरकार को घेडने के लिए इस पर भी पैसले ले शकती है तो भहीं कॉंग्रिस अध्यक्ष को लेकर जो खबरे आ रही थी सचिन पालिट को कॉंग्रिस अध्यक्ष से चुना जा सकता है और इसे लेकर जो लगता सस्पेंस बना इस पर भी बहुत जल्द चिंतन इस मिटीं में की जा सकती है ये भी बताया जा रहा है लेकिन अभी तक कॉंग्रिस अध्यक्ष के तौर पर सचिन पालिट को चुना जाएगा इसे लेकर किसी भी पार्टी के नेता ने इश्वारा नहीं किया है जी हां डिप्ति सीम सचिन पालिट को उनके पज से हटा कर जी हां डिप्ति सीम के पज से हटा कर कॉंग्रिस अध्यक्ष कुनने को लेकर अभी तक सुनिया गांधी के मन में ऐसा नहीं है पालिट के नाम पर वोट मांगा गया सचिन पालिट को मुखी मंतरी बनाने के लिए राजस्थान में मांग की गई थी नेताओं की तरफ से और यह आपको बताना चाहेंगे यहाँ पर रिपोर्ट में दिल्ली में राहुल गांधी और प्रेंका से 6 दिन पहले सचिन पालिट की मुलकात हुई जिसके बाद उन्हें जो हैस्ती धां अंग्रे सद्ध्यक्ष बनाने की डिमांड पर इशा अच्छार नहीं है देक्ष नाइंग यूसम से रुपतेगी रिपोर्ट